नमस्कार, आप LiveCities देख रहे हैं। पिछले कुछ महीनों में आधार जारी करने वाली संस्था UIDAI ने कार्ड धारकों के लिए आधार से संबंधित सेवाओं को आसान बनाने के लिए कई कदम उठाए हैं। इन सेवाओं में बायोमेट्रिक जानकारी को अपडेट करने से एड्रेस, Mobile Number, नाम आदि तक बदलना शामिल है। इसी के तहत UIDAI ने एक और सेवा शुरू कर दी है। इसने इंडियन पोस्ट पेमेंट्स बैंक यानी कि IPPB के साथ हाथ मिला लिया है। IPPB के अनुसार वो ग्राहकों के घर के दरवाजे पर डाकिया के माध्यम से आधार में रजिस्टर्ड फोन नंबर को अपडेट करने के लिए एक सेवा शुरू कर रहा है। IPPB ये काम UIDAI के रजिस्टर्ड के तौर पर कर रहा है। लाखों डाकिया लगेंगे इस सेवा में। अब UIDAI के लिए IPPB अपने डाकियों के माध्यम से आपके आधार में Mobile Number अपडेट करेगा और वो भी आपके घर आकर। इसके साथ ही यह भी कहा गया है कि यह सर्विस लगभग 650 IPPB शाखाओं और एक लाख छियालीस हजार डाकियों और ग्रामीण डाक सेवकों के बड़े नेटवर्क के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएगी। इन लोगों को स्मार्टफोन और बायोमेट्रिक डिवाइस भी दिए जाएंगे जो उन्हें आधार कार्ड धारक के दरवाजे पर इन सेवा को करने में सक्षम बनाएंगे। फिलहाल सिर्फ Mobile Number होंगे अपडेट। अभी IPPB केवल आधार धारक को अपने नंबर अपडेट करने में मदद कर रहा है। उम्मीद की जा रही है कि यह संगठन बच्चों के आधार कार्ड बनवाने में मदद करने के लिए नई सेवा जल्द शुरू कर देगा। वहीं कई अन्य सेवाएं भी शुरू कर सकता है। संचार मंत्रालय ने दी है ये जानकारी। संचार मंत्रालय ने हाल ही में अपने आधिकारिक Twitter हैंडल पर किए गए एक ट्वीट में इस नई सुविधा की घोषणा की थी। ट्वीट में लिखा गया था कि अब कोई भी आधार धारक अपने घर के दरवाजे पर डाकिया द्वारा आधार में अपना Mobile Number अपडेट करवा सकता है। क्या है IPPB का मकसद? IPPB की स्थापना डाक विभाग संचार मंत्रालय के तहत की गई थी। भारत सरकार के पास इसकी 100% हिस्सेदारी है। इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक पहल के रूप में 2018 के सितंबर में लॉन्च किया था। इस संगठन का प्राथमिक उद्देश्य बैंक रहित और कम बैंकिंग सुविधा वाले लोगों के लिए बैंकिंग और ऐसी ही अन्य सुविधाएं पहुंचाना है। IPPB इस काम में एक लाख पचपन हजार डाकघरों के नेटवर्क का लाभ उठाती है, जिसमें लगभग एक लाख पैंतीस हजार ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित हैं। इसमें 3 लाख डाक कर्मचारियों का नेटवर्क लगा हुआ है। बहरहाल सरकार के इस पहल से लोगों की परेशानियां दूर होंगी। खासकर बच्चों का आधार बनवाने में लोगों को घंटों लाइन में नहीं लगना पड़ेगा। कई बार लाइन में खड़े बच्चों की तबीयत बिगड़ जाती है। अगर घर पर ही उनका आधार कार्ड बनने लगा तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। आप बने रहें LiveCities के साथ। यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें।